नमस्कार दोस्तों, जैसा कि मैं आप लोगों से पहले भी प्रीवियस वीडियो में मैं बोला था कि आप लोगों के साथ मैं vector मैकेनिक्स या फिर कह रहा था कि Physics की क्लासेस मैं शुरू करूंगा आप लोगों के साथ। Physics की क्लासेस, vector मैकेनिक्स एक छोटा सा उसका पार्ट है, Physics की क्लास मैं यहाँ पे शुरू कर रहा हूँ। तो Physics में मैंने सोचा है कि पहले vector पढ़ेंगे, फिर इसके एप्लीकेशन पढ़ेंगे और एप्लीकेशन के बाद इसकी पूरी थ्योरी को समझेंगे, थ्योरी, थ्योरी के बाद एप्लीकेशन और एप्लीकेशन के बाद NEET, JEE Advance, advance and main में जो भी क्वेश्चन आए होंगे उनको हम सॉल्व करेंगे। तो आज मैं इसी के रिगार्डिंग शुरू करने जा रहा हूं, मगर शुरू करने से पहले मैं vector की इंपॉर्टेंस को बताऊंगा और कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं और कितने मार्वलस क्वेश्चन आ रहे हैं आईआईटी में। आप लोगों को एक क्वेश्चन, पहला लेक्चर हमारा रहेगा, पहले मैं एक क्वेश्चन एडवांस का, jee advance का सॉल्व करके बताऊंगा, उसी से आप लोग अंदाजा लगाएंगे कि vector की कितनी इंपॉर्टेंस है। और आप लोग उसके बाद प्रीवियस ईयर के लास्ट 2007 से लेके 2021 तक, 22 तक जो भी हो, उसमें कितने पेपर में कितने vector से रिलेटेड, vector एप्लीकेशन से रिलेटेड क्वेश्चन आ रहे हैं, उसको हम लोग सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो देखिए 2021 या 22 जो भी देख लीजिए, ये क्वेश्चन था जो आईआईटी में, आई जेई के, जेई पेपर में, जेई के एडवांस में आया हुआ है। ठीक है, पेपर आप लोग देख लीजिएगा, मे बी 2021 का ही है मुझे जहां तक याद है। क्वेश्चन क्या है, कह रहा है a particle of mass m, ठीक है, initially at rest in the X Y plane, और एक्स वाई प्लेन की कुछ वैल्यू दे रहा है, एक पॉइंट बता रहा है कि यहाँ पे ये स्थिर है। मान लीजिए इस पॉइंट को हम लोग ओ कह देते हैं। ठीक है, वेयर अब ये कह रहा है कि एक्स वाई प्लेन में जो वैल्यू है उसकी वैल्यू के यहाँ पे दे दिया है। ठीक है, the particle accelerate at t, t equal to zero, मतलब टाइम जीरो पे एक्सेलरेट करना शुरू करता है, उसका एक्सेलरेशन कांस्टेंट एक्सेलरेशन है, ध्यान रखना कांस्टेंट एक्सेलरेशन है 10 मीटर पर सेकेंड से। ठीक है, कह रहा है पॉजिटिव डायरेक्शन में, मतलब एक्स के एक्स पॉजिटिव डायरेक्शन में ये एक्सेलरेट कर रहा है। इसमें पूछ रहा है एंगुलर मोमेंटम बताइए, एंगुलर मोमेंटम बताइए, टार्क बताइए, कह रहा है with respect to origin, origin के रेस्पेक्ट में बोल रहा है, एसआई यूनिट में बताना है, ठीक है, एल, ठीक है। फिर ये बोल रहा है आई जे के यूनिट vector है, एक्स वाई, एक्स वाई और जेड डायरेक्शन में, ठीक है। फिर यहाँ पे एक दे रहा है कि के इक्वल टू आई क्रॉस जे, ठीक है। अब इसमें चार स्टेटमेंट जो है दिया हुआ है, ए बी सी डी, ठीक है। एक से ज्यादा क्वेश्चन, एक से ज्यादा मल्टीपल चॉइस ऑफ क्वेश्चन में एक से ज्यादा ऑप्शन इसमें सही है, यानी कि ए भी सही हो सकता है, बी भी सही हो सकता है, सी भी, डी भी, चारों सही हो सकते हैं, तीन सही हो सकते हैं, दो सही हो सकते हैं, एक भी सही हो सकता है। चलते हैं पहले इसको हम लोग देखते हैं, ठीक है। देखिए क्वेश्चन, अब इसको मैंने थोड़ा सा टाइम बचाने के लिए आप लोगों को क्वेश्चन इसको देख ही चुके होंगे। तो देखिए यहाँ पे डिनोशन मैंने कर दिया है, पॉइंट टू के जी का एक है, ठीक है, पॉइंट टू के जी का, के equal to I cross J दे रखा है, L equal to ten metre और H equal to one metre दे रखा है। एक्सेलरेशन टेन मीटर पर सेकेंड से हो रहा है, time T equal to zero पे एक्सेलरेट हो रहा है। अब देखिए एट रेस्ट कर रहा है तो वहां पे इनिशियल वेलोसिटी जो है यू वो हमारी जीरो होगी, ठीक है। अब देखिए एक्स वाई प्लेन का नाम ले रहा है, तो एक्स वाई प्लेन में कह रहा है, यहाँ पे क्वेश्चन को देखिए, एक्स वाई प्लेन का नाम ले रहा है और इसमें ये कह रहा है कि माइनस एल और माइनस एच, तो माइनस एल और माइनस एच ये पॉइंट जो होगा यहाँ पे होगा, ठीक है। यहाँ पे पार्टिकल है और पार्टिकल एक्स डायरेक्शन में, देखिए वो कह रहा है एक्स डायरेक्शन में ए इज इक्वल टू टू दस, दस मीटर पर सेकेंड के हिसाब से, दस मीटर पर सेकेंड के हिसाब से ये दस मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के हिसाब से इधर मूवमेंट कर रहा है, ठीक है। इस पार्टिकल पे फोर्स कितना लग रहा है, ठीक है, इस पार्टिकल पे फोर्स कितना लग रहा है, F equal to M into A, ठीक है, कितना हो जाएगा पॉइंट टू, ठीक है, पॉइंट टू इंटू टेन, ठीक है। किस डायरेक्शन में है, पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में, जिधर एक्सेलरेशन है उधर ही फोर्स की डायरेक्शन होगी, तो ए हो जाएगा टू आई। तो यहाँ पे जो फोर्स है, ये फोर्स जो है एफ एक्स एक्स डायरेक्शन में हो जाएगा टू आई। बात को समझने वाली चीज है, ठीक है। अब इसमें ध्यान दीजिए, पहला क्वेश्चन, पहला इसका ऑप्शन पढ़िए, कह रहा है पार्टिकल पार्टिकल कह रहा है कि यहाँ से देखिए, यहाँ से चलता है और इस पॉइंट पे पहुंचता है, ठीक है। तो थोड़ा सा मैं एक चीज को दिखा रहा हूं आपको, ठीक है। तो इसको देखने देखिए, तो ये तो इसे जिसका फिगर बना दे रहा हूं मैं, तो थोड़ा सा इसको फिगर को समझिए, उसके बाद इसको आंसर को क्वेश्चन को समझना है, ठीक है। देखिए ये कह रहा है कि पार्टिकल जो था पहले यहाँ था, ठीक है, माइनस, ठीक है, माइनस एल माइनस एच पे, ठीक है। अब ये पार्टिकल यहां से यहां पहुंच जा रहा है और इसकी जो वैल्यू है ये ओरिजिन है, वाई डायरेक्शन है, एक्स डायरेक्शन है, यहाँ पहुंच जा रहा है ये एल ए माइनस एच, ठीक है। देखिए टोटल डिस्टेंस कितना ये ट्रेवल किया, देखिए एक्स डायरेक्शन में जा रहा है, देखिए एच की वैल्यू यहाँ पे दोनों में कांस्टेंट है, यानी कि वाई डायरेक्शन में इसका कांस्टेंट मूवमेंट हो रहा है, तो टोटल डिस्टेंस एस बराबर हो जाएगा ये एल, ठीक है, और ये एल, यानी कि टू एल ये डिस्टेंस कवर कर रहा है, टू एल, यानी कि एस की वैल्यू जो हो जाएगी ये हो जाएगी बीस, ठीक है, एल की वैल्यू दस दिया है तो ये हो जाएगी बीस। अब ये कह रहा है कि क्या पार्टिकल, देखिए यहाँ पे क्वेश्चन देखिए, कह रहा है कि पार्टिकल को यहां से, यहां से, यहां से और यहां तक जाने में कितना टाइम लग रहा है, तो उसी टाइम को निकालेंगे। तो देखिए टाइम कैसे निकलेगा, S equal to U T plus half A T square, ठीक है। यहाँ पे यू की वैल्यू कितनी है, जीरो, क्योंकि इनिशियल है। एस की वैल्यू ट्वेंटी और ए हो जाएगा हाफ, ए हो जाएगा टेन और ए हो जाएगा टी स्क्वायर। तो यहां से जब सॉल्व करेंगे तो टी की वैल्यू कितनी आएगी, दो सेकेंड, ठीक है। तो जब टी की वैल्यू अगर दो सेकेंड आ रही है तो इसमें जो ऑप्शन है हमारा, यहाँ पे देखिए ऑप्शन जो है ये कह रहा है कि the particle arrive at point इतना एट टाइम टू टू, यानी कि t equal to two second, तो ए इसका आंसर ए, ए तो सही हो गया, ठीक है। अगला देखिए, अगला इसी में देखते हैं, ठीक है। इसमें थोड़ा सा मैं बताऊंगा पोजीशन vector निकालना वगैरह, ठीक है। तो इसको देखिए, फिर से मैं एक चीज को ले ले रहा हूं, इसमें पहला ऑप्शन देख लीजिए क्या कह रहा है कि टा, टार्क, ये पूछ रहा है कि इस पॉइंट पे पहुंचने पे जो पार्टिकल पे टार्क लग रहा है वो टू के लग रहा है, ठीक है। हम देखते हैं ओरिजिन के रेस्पेक्ट में, देखिए ये हमारा हो गया ए यहाँ पे, अब पार्टिकल जो है हमारा, पार्टिकल जो है यहाँ पे पहुंच आया, यहाँ पे एल माइनस एच, ठीक है, और ए हमारा ओरिजिन है, ठीक है। ओरिजिन से ए हमारा पोजीशन ए आर है। तो अब देखिए आर की जो वैल्यू हो जाएगी यहाँ पे, ए हो जाएगी वैल्यू एक सीधे सीधे रख देते हैं, रुक जाइए एक सेकेंड। तो देखिए आर की जो आर की जो वैल्यू होगी, आर की वैल्यू वो हो जाएगी L I minus H J, ठीक है। एल की वैल्यू कितनी है, टेन आई, ठीक है। एच की वैल्यू कितनी है, वन, यानी कि जे, तो ए हो जाएगा आर। अब देखिए इस पॉइंट पे फोर्स कितना लग रहा है, एफ एक्स, यानी कि टू आई, ठीक है, बराबर है। टार्क बराबर हमारा होता है आर क्रॉस एफ, ठीक है, आर क्रॉस, तो ए हो जाएगा ten I minus J multi cross two I. जब इसको हम सॉल्व करेंगे, इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो ए आ जाएगा twenty I cross I minus two J cross I, ठीक है। इसकी वैल्यू हो जाएगी जीरो, ठीक है, और इसकी वैल्यू हो जाएगी माइनस टू और इसकी वैल्यू हो जाएगी माइनस के। तो टार्क यहाँ पे वैल्यू कितनी आ जाएगी, टार्क की आ जाएगी टू के। तो देखिए ए बी ऑप्शन भी हमारा सही होगा, ठीक है। तो यहाँ से बी ऑप्शन इसमें देख सकते हैं आप लोग इसका, तो ए जो है बी भी इसका सही है, ठीक है। IIT Advance में आया हो क्वेश्चन। अब चेक करते हैं सी को। सी ऑप्शन क्या पूछ रहा है, उसी पॉइंट पे, उसी पॉइंट पे हमारा लीनियर मोमेंटम कितना होगा। तो देखिए लीनियर मोमेंटम निकालने से लिए हम पहले चलते हैं यहाँ पे, और उस पॉइंट पे हमें वेलोसिटी की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। हम फिर से वो अपना ए बना लेते हैं, ठीक है। पॉइंट हमारा ये है, ए हमारा यहाँ से आर डिस्टेंस पे है, आर की वैल्यू हमें मालूम है, प्रीवियस वाले में निकाले हैं, ठीक है, बरोबर है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे वेलोसिटी कितनी आ जाएगी, देखिए velocity equal to U plus A T, ठीक है। यहाँ तक आने में इसको कितना टाइम लगा था, दो सेकेंड। You की वैल्यू कितनी है, जीरो, तो ए हो जाएगा ट्वेंटी। देखिए v की वैल्यू ट्वेंटी, अब किस डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन यानी पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में, यानी कि आई, ठीक है। अब इसका लीनियर मोमेंटम कितना हो जाएगा, लीनियर मोमेंटम, ठीक है, लीनियर मोमेंटम जो हो जाएगा, लीनियर मोमेंटम हो जाएगा m इंटू we, यानी कि पॉइंट टू मल्टीप्लाइड बाई ट्वेंटी आई, तो ए हो जाएगा फोर आई, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा लीनियर मोमेंटम फोर आई, ठीक है। अब कह रहा है एंगुलर मोमेंटम हमें ज्ञात करना है, देखिए ध्यान से, एंगुलर मोमेंटम हमें ज्ञात करना है। तो एंगुलर मोमेंटम बराबर होता है, एंगुलर मोमेंटम बराबर आर क्रॉस एम, ठीक है, बरोबर है। यहाँ पे इस चीजों को यहाँ पे रख लेंगे, ठीक है, ठीक है, फोर आई, ठीक है। तब इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा fourteen I cross I minus four J cross I, ये वैल्यू जीरो हो जाएगी, ठीक है, माइनस फोर, इसकी वैल्यू हो जाएगी माइनस के, ठीक है। तो एंगुलर मोमेंटम हमारा कितना आ जाएगा, एंगुलर मोमेंटम हमारा आ जाएगा फोर के। तो देखिए एंगुलर मोमेंटम जो है हमारा फोर के आ गया। तो यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो ये देखिए यहाँ पे ये भी वैल्यू हमारी सही है, ठीक है। अब तीसरा देखते हैं, तीसरा के नहीं डी को देखते हैं। तीन हमारे ऑप्शन में ए बी एंड सी सही है, ठीक है। अब तीसरे को देखते हैं डी को, ठीक है। देखिए डी को सॉल्व करता हूं मैं यहीं पे, ठीक है। देखिए तो देखिए ये हमारा एक्स वाई प्लेन हो गया, वाई एक्स, ठीक है, प्लेन। अब ये कह रहा है कि x इक्वल टू जीरो और y equal to minus h पे पार्टिकल पहुंच जा रहा है, यानी कि पार्टिकल कहीं यहाँ पर है, ठीक है, ठीक है। और पार्टिकल पे मोमेंट फोर्स कितना लग रहा है, एफ एक्स बराबर हो जाएगा, ये टू वाई इस पे लग रहा है, ठीक है। अब देखिए ये ओरिजिन है, यहाँ से आर की जो वैल्यू आएगी वो आएगी आर इक्वल टू, ये देखिए zero zero I minus J, ठीक है, यानी कि इसकी पूरी की वैल्यू हो जाएगी R equal to minus J, ठीक है, माइनस जे। अब यहाँ पे जब टार्क निकालेंगे सेम वही चीज, टार्क बराबर टार्क बराबर आर क्रॉस एफ, ठीक है। तो आर की वैल्यू कितनी है, माइनस जे और क्रॉस टू आई, ठीक है। तो जब इसकी वैल्यू निकालेंगे तो ये हो जाएगा माइनस टू माइनस के क्रॉस, तो ये हो जाएगा टू के क्रॉस, तो ये इसकी वैल्यू हो जाएगी, देखिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए टू के है, मगर यहाँ पे दिया है टाउ इक्वल टू वन के, यानी कि ए आंसर गलत होगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ए बी सी। तो देखिए ए आई आई टी के एंट्रेंस एग्जाम जेई के एडवांस में, जेई के एडवांस में क्वेश्चन पूछा गया था। तो आजकल मैं देख रहा था अभी कई क्वेश्चन हैं जैसे आए हुए हैं, इसका काफी ज्यादा vector का एप्लीकेशन बढ़ता हुआ जा रहा है, तो इसीलिए सबसे पहले मैंने vector को शुरू करने की कोशिश की है और vector से ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चनों को सॉल्व करने की हम लोग कोशिश करेंगे। तो दोस्तों ये मैं इस यहाँ पे मुझे बस यही चीज बतानी थी कि vector की इंपॉर्टेंस क्या है, ठीक है। vector की इंपॉर्टेंस हम लोग समझ लिए हैं। vector, vector से काफी अच्छे अच्छे क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं, काफी अच्छे अच्छे क्वेश्चन घुमाए जा सकते हैं। तो नेक्स्ट वाले लेक्चर में जो हम सैटरडे को अपलोड करेंगे उसमें vector के, vector के बारे में पढ़ेंगे, vector की डिफिनीशन पढ़ेंगे, कौन-कौन सी क्वांटिटी vector की हैं, कौन-कौन सी क्वांटिटी scalar क्वांटिटी है, कौन क्वांटिटी vector क्वांटिटी है, vector का मल्टीप्लिकेशन करेंगे, vector का एडिशन करेंगे, सब्ट्रैक्शन करेंगे, उसके बाद क्रॉस प्रोडक्ट वगैरह जो भी चीजें हैं, उसके बाद उसके एप्लीकेशन जैसे मोमेंट, टार्क वगैरह में कैसे मतलब फोर्स की वैल्यू और डायरेक्शन मतलब पोजीशन vector पढ़ेंगे, उसमें पोजीशन की वैल्यू, पोजीशन vector को चेंज करने के बाद कैसे उसकी मोमेंट की वैल्यू चेंज होती है। तो ये सब चीजें एप्लीकेशन वन बाई वन मैं पढ़ूं, पढ़ाएंगे और बहुत ब्रीफ तरीका से। और मैं आप लोगों से वादा करता हूं कि एटलीस्ट मैं आप लोग अभी इनिशियली मैं इतना वादा कर सकता हूं कि आप लोगों को मैं मैकेनिक्स पूरा फिलहाल में मैकेनिक्स पूरा इस चैनल पे आप लोगों को ए टू जेड इतना बता दूंगा कि जेई, जेई या फिर कोई भी एग्जाम आईआईटी जेई के एडवांस, एडवांस, मेन, नीट या फिर कहीं भी Physics किसी भी परीक्षा में पूछी जाती हो, Physics जो है किसी भी एग्जाम में पूछा जाता हो उसको आप लोग सॉल्व कर लें। तो दोस्तों आज मैं इस वीडियो को यहीं पे खत्म कर रहा हूं। नेक्स्ट हमारा जो लेक्चर होगा आप लोगों को बता दे रहा हूं, जो लेक्चर होगा वो होगा vector, vector lecture होगा और इसमें मैं एकदम बेसिक से, बेसिक्स से शुरू करूंगा, शुरू करूंगा और आप लोगों को बताऊंगा। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।